Hello friends, welcome to another video of stock market. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे कंपनी ipo के बारे में डिस्कस करेंगे जिसका यहाँ पे gmp बहुत ही शानदार और लिस्टिंग गेन होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस, बहुत ही शानदार लिस्टिंग गेन मिलने के चांसेस। और ये ipo जो है कल के दिन ओपन हो रहा है और आज के इस वीडियो में हम लोग इसी ipo का यहाँ पे जो है सो कंप्लीट एनालिसिस जानेंगे, मतलब फुल एनालिसिस कंप्लीट, इसके फंडामेंटल्स, के बिजनेस मॉडल, इसके फाइनेंशियल्स क्या है, कैसे है, ये सभी चीज़ों को आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जो कि एक S M E I P O है। मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा था गाइस, उसका नाम है all e technologies. ये एक मतलब टेक कंपनी है और इसी कंपनी का जो है सो आज हम लोग कंप्लीट एनालिसिस करेंगे। तो चलिए अब हम लोग इसके कंप्लीट कंपनी का कंप्लीट यहाँ पे एनालिसिस करते हैं। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको ipo से रिलेटेड सारी अपडेट्स मिलती रहे। और गाइज इस वीडियो को शेयर करना बिल ना भूलिएगा। अब हम लोग चलते हैं इस ipo के कंप्लीट एनालिसिस करते हैं। ये कंपनी जो है 2000 में इनकॉर्पोरेट हुआ था all e technologies limited के नाम से, जो कि एक माइक्रोसॉफ्ट बिजनेस एप्लीकेशन और डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन कंपनी है। Alletec helps clients stay ahead with intelligent business application, मतलब कि alletec जो है, मतलब कि all e technologies जो है, ये मतलब कि क्लाइंट्स को मतलब इंटेलिजेंस बिजनेस एप्लीकेशंस के साथ साथ जैसे एक मतलब कि स्टे करने में हेल्प करता है। इसके साथ साथ कंपनी जो है Microsoft Dynamics 365 power platform data and AI, जो कि माइक्रोसॉफ्ट एज्योर और कोलैबोरेशन प्लेटफॉर्म के द्वारा जो है पावर्ड किया गया है, इसका जो है यहाँ पे कंपनी ऑफर करती है। साथ में कंपनी जो है अपने मतलब कि एक साथ लाने में हेल्प करती है। क्या तो ये कंपनी और customers, company and customers, factory and field service, store front and supply chain, patients and providers, people and governments, जो कि मतलब कि कह सकते हैं कंपनी इन दोनों को साथ में लाने में हेल्प करता है। जो कि यहाँ पे देख सकते हैं इंटीग्रेटेड ऑपरेशनल सिस्टम जो होगा E R P, C R M, collaboration portals, mobile apps, और इसके साथ साथ जो है यहाँ पे देख सकते हैं डेटा से एक्शनेबल इंसाइट्स को ड्रॉ करने के लिए बिजनेसेस को इनेबल करती है। इन सभी चीज़ों को यहाँ पे कंपनी जो है ऑपरेशनल ऑपरेशन करती है, इन सभी को एक जगह पे लाती है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं company and customers, factory and field service, store front and supply chain, patents and providers, people and government. मतलब कि कह सकते हैं कि इन दोनों को जो है जिनके लिए जो ज़रूरत है उस चीज़ को जो है एक साथ लाने में हेल्प करता है। All e technologies limited जो है ये सा, इसके साथ साथ जो है यहाँ पे ऑफ शोर टेक्नोलॉजी सर्विसेज भी जो है इसमें प्रोवाइड करती है, जो कि large Microsoft business application partners के साथ, जो कि यूएसए और यूरोप से जो माइक्रोसॉफ्ट की जो बिजनेस एप्लीकेशन है इसको लार्ज एप्लीकेशन जो है कुछ लार्ज एप्लीकेशन पार्टनर्स को जो है यहाँ पे टेक्नोलॉजी सर्विसेज जो है सो प्रोवाइड कराती है। कंपनी 100% जो है यहाँ पे वर्क फोर्स जो है ये वर्क फ्रॉम होम मॉडल पर शिफ्टेड है जब से कोविड रिस्ट्रिक्शन आया। मतलब कोविड रिस्ट्रिक्शन के बाद कंपनी जो है अभी तक जो है यहाँ पे 100% वर्क जो है इसका वर्क फ्रॉम होम पर शिफ्टेड हो चुका। और कंपनी यहाँ पे प्राइमरी जो है यहाँ पे फिजिकल ऑफिस इसका जो है ये नोएडा में है। और अभी अगर देखा जाएगा तो आ, टेक टेक सेक्टर के मामले में नोएडा जो है बहुत ही मतलब कि कह सकते हैं बहुत ही अच्छी प्लेस है, एक निश प्लेस कहलाता है इंडिया की नोएडा, बैंगलोर। तो ये जो है सो नोएडा में इसका जो है सो कंपनी का जो है सो लिस्टेड प्राइमरी ऑफिस है। कंपनी के पास अराउंड 330 एम्प्लॉयज़ का टोटल एम्प्लॉयज़ है। इसके साथ साथ कंपनी जो है इसका एक्सपीरियंस जो है टू डेकेड्स है, मतलब देख सकते हैं आप 2000 में ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुआ था, इस वजह से इसका जो है सो लगभग 20 सालों से कंपनी जो है यहाँ पे इसका एक्सपीरियंस है। साथ में यहाँ पे सेवन हंड्रेड का फिफ्टी कस्टमर्स कंपनी का total all over the world जो है इसके सेवन हंड्रेड फिफ्टी कस्टमर्स है। इसके साथ साथ कंपनी का जो है यहाँ पे बिजनेस एप्लीकेशन कस्टमर्स जो है, जो कि इंडिया से किसी भी पार्टनर का एक्वायर के थ्रू जो एक्वायर करती है, किसी भी पार्टनर से जो है यहाँ पे बिजनेस एप्लीकेशंस कस्टमर्स जो है यहाँ पे एक्वायर करता है, जो कि एक हाईएस्ट नंबर में एक्वायरिंग करती है। तो देख सकते हैं कंपनी ओवरऑल जो देखा जाए तो इसका जो फंडामेंटल है बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी बिजनेस मॉडल में काम करती है। और अभी टेक के मामले में अगर देखा जाए तो जितने भी टेक सेक्टर है, आईटी सेक्टर है, ये सभी जो है सभी थोड़ा सा डाउन देखने को मिला, चाहे वो विप्रो हो, इन्फोसिस, टीसीएस, सभी बड़े बड़े आईटी सेक्टर अभी डाउन देखने को मिल रहा है। तो इस वजह से देख सकते हैं ये कंपनी भी जो है बहुत ही अच्छी उभर के आ रही है। अब अगर हम इसके फिनेंशियल्स की डिस्कस करते हैं, मैं इसका कंप्लीट एनालिसिस करूँगा फिनेंशियल्स पे, जो कि लैक्स में नंबर्स दिए गए। यहाँ पे एसेट्स पे अगर देखें तो फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी में फोर्टी टू हंड्रेड फोर लैक्स का एसेट्स था, जो कि फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू में sixty three hundred fifty lakhs का एसेट्स हुआ, जो कि लगातार यहाँ पे कोविड पीरियड के टाइम में भी यहाँ पे जो है बहुत ही शानदार, और इसका जो ग्रोथ देखने को मिला है ये कोविड पीरियड के टाइम में ही ग्रोथ देखने को मिल रहा है। वो देख सकते हैं यहाँ पे fifty five hundred twenty eight lakhs का यहाँ पे रेवेन्यू देखने को मिला ट्वेंटी में, ट्वेंटी वन में sixty three hundred twenty seven lakhs का, और ट्वेंटी टू में seventy two hundred thirty four lakhs का रेवेन्यू ग्रोथ हुआ है। अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो यहाँ पे 178 लैक्स का प्रॉफिट देखने को मिला था फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी में, ट्वेंटी वन में 972 लैक्स का। यहाँ पे कोविड पीरियड के टाइम प्रॉफिट थोड़ी सी गिरावट आई 822 लैक्स का। यहाँ पे इनकम तो बहुत ही, रेवेन्यू बहुत ही अच्छी ग्रो हुआ है ईयर ऑन ईयर में पिछले साल के कंपेयर में, लेकिन कोविड पीरियड के टाइम में प्रॉफिट में थोड़ी सी गिरावट आई थी फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू में, रिसेंटली गिरावट आई थोड़ी सी। Net worth three thousand thirty, sorry, three thousand seventy one lakhs का है, जो कि इंक्रीज होकर forty four hundred forty six lakhs पे इंक्रीज हुआ, जो कि अच्छी इंक्रीज होती हुई देखने को मिल रहा है। नेटवर्थ भी रिजर्व्स एंड सरप्लस twenty nine hundred fifty six lakhs का था, जो कि ट्वेंटी वन में इंक्रीज हुआ thirty seven hundred eighty six lakhs का, लेकिन ट्वेंटी टू में थोड़ी सी गिरावट आई। ये मुझे थोड़ा सा एक निगेटिव पॉइंट लगा कि इसकी थोड़ी सी फिनेंशियल ट्वेंटी टू में थोड़ा सा जो फिनेंशियल्स है ये थोड़ा सा वीक देखने को मिला, क्योंकि प्रॉफिट में गिरावट आई है, इसके साथ साथ कंपनी का रिजर्व एंड सरप्लस में गिरावट आई है। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि कंपनी पे जो डेट था थर्टीन लैक्स का, ये लगातार डाउन करती हुई नजर आई, और अभी इसमें फोर पॉइंट सेवन लैक्स का यहाँ पे एसेट्स अभी कंपनी, ये डेट अभी कंपनी पे देखने को मिल रहा है। अब इसमें तो ये तो थी कंपनी का फिनेंशियल, जो कि बहुत ही देख सकते हैं। अगर फिनेंशियल ट्वेंटी टू को कोविड पीरियड के टाइम के ऊपर छोड़ दिया, जब से को वर्क फ्रॉम होम का चल रहा है, तब से अगर अभी छोड़ दिया जाए तो कंपनी बहुत ही शानदार फिनेंशियल्स देखने को मिल रहा है। ऑब्जेक्ट क्या है इस ipo लाने का, तो अपने बिजनेस को कंपनी एक्सपेंस करना चाहती है, जिसके लिए कंपनी को फंडिंग चाहिए, क्योंकि कंपनी पे लोन तो है नहीं, तो कंपनी नहीं चाहती कि कंपनी किसी भी बैंक या फिनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन ले, तो इस वजह से कंपनी जो है एक्सपेंस करने के लिए अब पब्लिक इशू कर रही है। इसके साथ साथ कंपनी यहाँ पे अपने बिजनेसेस जैसे बिजनेस और इसी के सिमिलर में कॉम्प्लीमेंट्री एरियाज जो है उसको एक्वायर करना चाहती है और जनरल कॉरपोरेट पर्पस के लिए ipo लाया गया है। तो इन सभी कारणों से ये कंपनी जो है ipo ला रही है। अब अगर बात करें हम इस ipo के टेंटेटिव डिटेल्स का बात कर लेते हैं तो गाइज ये ipo जो है कल के दिन ओपन हो रहा है, मतलब 9 दिसंबर को ये ipo ओपन हो रहा है और 13 दिसंबर को ये क्लोज हो जाएगी। टेन रुपीज़ का फेस वैल्यू रखा गया, eighty seven to ninety rupees per share की प्राइस बैंड रखी गई है और लॉट साइज 1600 शेयर्स की लॉट साइज है। इशू साइज 48.2 करोड़ का है जो कि 43.78 करोड़ का फ्रेश इशू और 4.42 करोड़ का ऑफर फॉर सेल लाया गया। अगर हम यहाँ बात करें ipo का लिस्टिंग का तो गाइस ये जो है बुक बिल्ट इशू ipo है और एनएसई एसएमई में लिस्टेड हो रहा है, मतलब ipo जो एसएमई ipo है इस वजह से इसको या तो एनएसई एसएमई या तो बीएसई एसएमई इन दोनों में से किसी एक में लिस्टेड होना होता है, लेकिन इसलिए ये ipo जो है एनएसई एसएमई में लिस्टेड हो रहा है। क्यूआईबी को 50% का ऑफर दिया गया, एनआईआई को यहाँ पे 15% का ऑफर और रिटेलर्स यहाँ पे 35% का ऑफर दिया गया। Market maker Nikunj stock brokers limited है, इसके प्रोमोटर जो है डॉक्टर अजय मियान और डॉक्टर सुमन मियाँ जो है सो इसके कंपनी के प्रोमोटर्स है। अलॉटमेंट डेट की बात करें तो यहाँ पे 16 दिसंबर का अलॉटमेंट डेट है, 19 दिसंबर का रिफंड इनिशिएट किया जाएगा, 20 दिसंबर को शेयर्स DEMAT Account में क्रेडिट होंगे और 21 दिसंबर का लिस्टिंग डेट रखा गया। अमाउंट यहाँ पे मिनिमम 1,44,000 का अमाउंट आपको पे करना होगा, जिसमें आपको 1600 शेयर्स मिलेंगे रिटेलर्स को और एच एन आई को यहाँ पे दो लॉट अप्लाई कर सकते हैं मिनिमम और thirty two lakhs thirty two hundred shares आपको मिलेंगे जो कि two lakh eighty eight thousand rupees का आपको मिनिमम अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो कंपनी अगर देखा जाए तो एक रीजनेबल प्राइस पे ये जो है सो ipo मिल रहा है, इसके प्राइस इशू जो है इशू साइज के अकॉर्डिंग, इसके फिनेंशियल्स के अकॉर्डिंग, फंडामेंटल्स के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो नाइन्टी रुपीज़ जो प्राइस बैंड है ये एक रीजनेबल प्राइस है। इसलिए अगर आप मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बट आखिरी के दिन में ही अप्लाई कीजिएगा, जिससे आप इसके रिकॉर्ड डेटा को ट्रैक कर सकते हैं कि कंपनी कैसा परफॉर्मेंस दे रही है और अपर प्राइस बैंड जो कि नाइन्टी रुपीज़ का है इसी पे आप लोग अप्लाई कीजिए और आखिरी के दिन तेरह दिसंबर को अप्लाई करना चाहिए, करना चाहिए गाइज, आप लोग करिएगा। अब बात कर ले इसके जो लिस्टिंग अप्लाई करना चाहते हैं क्या वो इसमें अप्लाई करे या फिर नहीं, तो चलिए हम लोग उस पर भी देख लेते हैं। तो गाइज अगर देखिएगा तो इसके gmp जो है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। देख सकते हो यहाँ पे gmp बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है और अराउंड यहाँ पे आपको 65% की लिस्टिंग गेन मिलने के चांसेस अभी के अकॉर्डिंग। लेकिन जब ये ओपन होगी गाइज, कल ये ओपन होगी तो उसके बाद ये इंपॉर्टेंट रहेगा, डेट इंपॉर्टेंट रहेगा, बा-, बारह तेरह दिसंबर तक ही इंपॉर्टेंट डेट रहेगा कि कंपनी का जो परफॉर्मेंस कैसा देखने को मिलेगा, कंपनी क्या ग्रोथ देखने को मिलेगी या फिर नहीं, इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं, वो आपको डे जब आखिरी का दिन होगा तेरह दिसंबर तब आपको पता चलेगा, क्योंकि इससे आप एक रिकॉर्ड डेटा को ट्रैक कर सकते हैं। लेकिन अभी के अकॉर्डिंग लिस्टिंग गेन बहुत ही शानदार मिलने के चांसेस, क्योंकि gmp बहुत ही शानदार इंक्रीज हुआ है, फिफ्टी नाइन रुपीज़ का gmp जो है बहुत ही शानदार इंक्रीज हुआ, इस वजह से बहुत ही शानदार इसमें लिस्टिंग गेन मिलने के चांसेस मेरे according around 50 percent minimum listing gain आपको मिलने के कहीं नहीं जा रहा है, इतना मिलने के चांसेस है। तो अब हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे आपको इस आईपीओ से रिलेटेड सारी अपडेट्स मिलते रहे। और इस वीडियो को शेयर करना ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.